हेलो एवरीवन, अभी हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस चैप्टर यानी कि चैप्टर थ्री में एक्सरसाइज 3.4 का सॉल्यूशन देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Find the principal and general solution of the following equations. इसका हमें प्रिंसिपल और जनरल सॉल्यूशन बताना है। जैसे पहला क्वेश्चन है tan x equal to root over three. तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका tan x equal to root over three. तो हमारा प्रिंसिपल सॉल्यूशन क्या होता है? प्रिंसिपल सॉल्यूशन होता है जो कि जीरो से लेकर टू पाई के बीच में लाई करता है हमारे पास। ध्यान रहे कि जीरो इंक्लूडेड होता है, टू पाई एक्सक्लूडेड होता है। तो tan x equal to root over three का जो हमारा प्रिंसिपल सॉल्यूशन होगा वो कैसे निकालेंगे उसके बारे में देखते हैं। तो tan x equal to root by three अगर है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमारे पास एक्स जो होता है वो कितना होता है, पाई बाई थ्री, क्योंकि पाई बाई थ्री पे इसका वैल्यू जो होगा वो कितना होगा, रूट थ्री होगा। तो आप एक तो ये आपका वैल्यू हो जाएगा। अब देखो दूसरा कैसे आप निकालोगे, आप ये देखो कि टेन और कहाँ पे पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव होता है तो एक का वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होता है और एक क्या होता है थर्ड क्वाड्रेंट में। तो हमने क्या बोला है कि अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सीधे सीधे थीटा हो जाएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में अगर आना है आपको तो पाई माइनस थीटा कर दो, थर्ड क्वाड्रेंट में आना है तो पाई प्लस थीटा कर दो, और अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में आना है तो टू पाई माइनस थीटा कर दो। तो आप एक और क्या करो, पाई प्लस थीटा लगाओ। तो थीटा मतलब ये आपका थीटा का काम कर रहा है। तो tan of pi plus theta जब करोगे आप, तो यानी कि pi plus pi by three करोगे तो आपका वैल्यू कितना होगा, टेन पाई प्लस थीटा। देखो यहाँ पे आ, पाई का मल्टीपल है तो टेन टेन में ही रहेगा, और pi plus pi by three करोगे तो थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा टेन जो होता है वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है, A S T C, tan positive होता है, तो ये आपका टेन पाई बाई थ्री के बराबर ही आएगा। इसका मतलब कि pi plus pi by three पे जो वैल्यू होगा वो पाई बाई थ्री के वैल्यू के बराबर ही होगा, यानी कि रूट थ्री के बराबर होगा। अब tan pi plus pi by three आपका हो कितना जाएगा, four pi by three, four pi by three हो जाएगा, तो four pi by three equal to root three. तो आपका जो प्रिंसिपल सॉल्यूशन आ गया, प्रिंसिपल सॉल्यूशन जो आ गया वो कितना कितना आ गया, एक तो एक्स का वैल्यू पाई बाई थ्री आ गया और एक कितना आ गया आपका फोर पाई बाई थ्री। अब जनरल सॉल्यूशन की बात करते हैं, जनरल सॉल्यूशन की बात करते हैं तो जनरल सॉल्यूशन हमारे पास क्या है, मतलब किसका पता करना है, tan x is equal to root over three equal to ये क्या हो जाएगा हमारे पास, टेन पाई बाई थ्री। तो tan x equal to tan alpha का जो सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है हमारे पास, x equal to n pi और प्लस कितना अल्फा, जहाँ पे कि एन जो है वो जेड से बिलोंग कर रहा है। तो ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा जनरल सॉल्यूशन।
ओके, जनरल सॉल्यूशन से ही आपका पर्टिकुलर सॉल्यूशन भी आ, प्रिंसिपल सॉल्यूशन भी आ सकता है। एक्स एन का वैल्यू जीरो रखो, वन रखो, तो आपका ऊपर वाला निकल के आ जाएगा। ठीक है, इसके बारे में हम बता चुके हैं इसके थ्योरी वाले पार्ट पे। क्वेश्चन नंबर टू है sec x is equal to two. Question number two जो है that is sec x is equal to two. तो सेक एक्स जो है हमारे पास वो टू कहाँ पे होता है, ये कॉस एक्स का रेसिप्रोकल है, तो sec x is equal to two equal to that implies कि एक्स का वैल्यू आपका कितना आ जाएगा, टू कितने पे होता है, पाई बाई थ्री पे। कॉस पाई बाई थ्री जो होता है वन बाई टू होता है, तो सेक पाई बाई थ्री जो होगा वो वन बाई टू मतलब टू हो जाएगा हमारे पास। तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, पाई बाई थ्री। तो एक तो ये हो गया आपका। दूसरा आपको कैसे पता चलेगा, तो आप ये देखो कि कौन से क्वाड्रेंट में सेक जो होता है एक और पॉजिटिव होता है। तो एक तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट वाला तो हमने निकाल लिया। अब एक और कहाँ पे पॉजिटिव होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में हमने क्या बोला कि आप इसको ऐसे कर दो, टू पाई माइनस थीटा कर दो, टू पाई और माइनस का पाई बाई थ्री। तो two pi minus pi by three यानी कि ये पाई का मल्टीपल है, तो तो आपका सेक ही रहेगा, और फोर्थ क्वाड्रेंट में आ रहा है तो आपका साइन भी रहेगा जो वो प्लस ही रहेगा। तो ये सेक पाई बाई थ्री यानी कि ये टू के बराबर। तो two pi minus pi by three आपका हो कितना जाएगा, सेक ऑफ कितना five pi by three is equal to कितना टू। तो एक आपका ये सॉल्यूशन आ जाएगा पाई बाई थ्री और एक आपका ये आ गया। तो प्रिंसिपल सॉल्यूशन क्या क्या हो गया हमारे पास, आपका प्रिंसिपल सॉल्यूशन जो आ गया वो आ गया एक्स का वैल्यू कितना पाई बाई थ्री और दूसरा कितना आ जाएगा हमारे पास फाइव पाई बाई थ्री। अब जनरल सॉल्यूशन की बात करते हैं कि इसका जनरल सॉल्यूशन क्या होगा। तो देखो sec x is equal to two है ना, तो हम इसको ऐसे cos x is equal to half लिख सकते हैं, क्योंकि हम लोग जो जनरल सॉल्यूशन पढ़े हैं वो साइन कॉस और टेन के लिए पढ़े हैं, तो इसको वन बाई टू कर देते हैं। तो हम यहाँ से इसको ऐसे लिख सकते हैं कॉस पाई बाई थ्री। अब इसका जो जनरल सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है, x equal to two n pi, sorry two n pi plus minus कितना होता है हमारे पास pi by three, n belongs to Z. तो ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है cot x is equal to minus root three, cot x is equal to कितना, सॉरी माइनस का, अरे माइनस का रूट थ्री, ठीक है। अब देखो आप माइनस वाले पे अभी मत जाओ, ठीक है, आप माइनस वाले पे मत जाओ। आप क्या करो कि cot x equal to root over three का सिर्फ वैल्यू निकालो, cot x equal to root over three का वैल्यू निकालो। आपका एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक्स जो है वो कितना आ जाएगा pi by six, pi by six पे होगा ये।
अच्छा अब पाई बाई सिक्स आ गया ना आपका। आप ये देखो कि कॉट जो है वो निगेटिव कहाँ कहाँ पे होता है, तो कॉट निगेटिव सेकंड क्वाड्रेंट में होता है और फोर्थ क्वाड्रेंट में होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट और थर्ड क्वाड्रेंट में कॉट पॉजिटिव होता है। तो सेकंड क्वाड्रेंट आपका कैसे हमने बोला, ये आप इसको क्या करो, इसको थीटा की तरह बिहेव करो कि ये आपका थीटा है, तो एक क्या होगा आपका पाई माइनस थीटा और एक कितना हो जाएगा टू पाई माइनस थीटा। तो एक आपका आ जाएगा कितना, cot of pi minus pi by six. तो cot pi minus pi by six कितना होता है, cot pi minus pi by six जो होता है वो आपका कितना होता है, माइनस का कॉट पाई बाई सिक्स हो जाएगा, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉट क्या होता है, निगेटिव होता है, तो इसका वैल्यू कितना होगा माइनस का रूट थ्री, जो कि चाहिए हमें। तो cot pi minus pi by six कितना हो जाएगा, cot of five pi by six, जिसका कि वैल्यू कितना होगा माइनस का रूट थ्री। और दूसरे की बात की जाए तो दूसरा आपको कैसे मिल जाएगा, कॉट ऑफ क्या करो आप two pi minus pi by six कर लो। तो जब two pi minus pi by six करोगे तो पाई का जब मल्टीपल होता है तो चेंज तो होगा नहीं, तो ये तो आपका कॉट ही रह जाएगा, कॉट पाई बाई सिक्स। और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉट निगेटिव होता है तो माइनस का आ जाएगा, तो आपका अगेन माइनस का रूट थ्री यहाँ से भी आ जाएगा। अब two pi minus pi by six कितना होता है, कॉट हो जाएगा आपका कितना इलेवन पाई बाई सिक्स, इसका वैल्यू कितना माइनस का रूट थ्री। तो एक आपका ये वैल्यू आ गया और एक ये वैल्यू आ गया, तो प्रिंसिपल सॉल्यूशन दो आ गए आपके। प्रिंसिपल सॉल्यूशन कौन कौन सा आ गया, एक एक्स का वैल्यू कितना आ गया फाइव पाई बाई सिक्स और दूसरा कितना eleven pi by six. Okay, general solution की बात करते हैं। इसके जनरल सॉल्यूशन की अगर बात करें तो कॉट एक्स का वैल्यू कितना देके रखा है, कॉट एक्स का वैल्यू देके रखा है माइनस का रूट थ्री, ठीक है। अब कॉट एक्स का वैल्यू अगर माइनस रूट थ्री दिया है तो टेन एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा हमारे पास, टेन एक्स का वैल्यू हो जाएगा माइनस का वन बाई कितना रूट थ्री। तो टेन एक्स का वैल्यू माइनस का वन बाई रूट थ्री आपको एक्स के किस वैल्यू के लिए होगा, तो आप ये देख लो टेन निगेटिव कहाँ कहाँ पे होता है, A S T C, second quadrant में होता है। तो अब आप क्या करो, यहाँ से निकालने के लिए टेन एक्स का वैल्यू सीधा सीधा पहले वन बाई रूट थ्री लो, तो आपका यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, एक्स का वैल्यू जो हो जाएगा वो आपका आ जाएगा पाई बाई सिक्स। अच्छा सॉरी, यहाँ पे वन बाई रूट थ्री था ना, root three pi by six पे ही होगा ना, हम्म, हम्म, ठीक है। हाँ, तो ये कितना आ जाएगा आपका एक्स का वैल्यू पाई बाई सिक्स हो गया, ठीक है। अब वो सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है ना, तो जब टेन ऑफ आप pi minus pi by six करोगे, सेकंड क्वाड्रेंट में हमने यही बोला कि पाई माइनस थीटा कर दो आप, तो ये कितना आ जाएगा Tan of pi minus theta minus का टेन थीटा होता है हमारे पास, और माइनस का टेन थीटा का मतलब कि माइनस का वन बाई रूट थ्री, यानी कि हम लोग एक ये दिया हुआ ना कि tan x equal to minus का वन बाई रूट थ्री, तो हम एक्स का वैल्यू ये वाला बता सकते हैं कि एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारे पास, फाइव पाई बाई सिक्स। तो इसकी जगह पे ऐसे लिख देते हैं टेन एक्स इक्वल टू कितना देख रखा है, माइनस का वन बाई रूट थ्री, तो इसकी जगह पे हम ऐसे लिख सकते हैं टेन ऑफ कितना, फाइव पाई बाई सिक्स। तो tan x equal to tan alpha वाला सोल्यूशन यहाँ पे लगा देते हैं, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, एन पाई और plus five pi by six, n belongs to what, Z. ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और ये है cosec x is equal to minus two. Question number four जो है वो है cosec x is equal to कितना, माइनस का two. Okay, cosec x minus two है तो पहले आप इसका क्वाड्रेंट देख लो, A S T C. Negative कहाँ पे होता है, थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट, तो कोई भी एक पकड़ लेते हैं, थर्ड या फिर फोर्थ। अगर कॉसेक एक्स माइनस टू है आपका तो आप क्या करो, पहले cosec x is equal to two वाला पता करो कि कॉसेक एक्स टू कहाँ पे होगा आपका। तो ये किस पे होता है हमारे पास, cosec of two one by two का रेसिप्रोकल यानी कि पाई बाई सिक्स। तो अगर कॉसेक एक्स ये है हमारे पास तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका, पाई बाई सिक्स। ये तो आपने पॉजिटिव के लिए निकाल लिया। अब निगेटिव के लिए देखो आप कौन से क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट। तो थर्ड क्वाड्रेंट में कैसे जाओगे, pi plus pi by six से। तो क्या करो, कॉसेक ऑफ यहाँ पे क्या कर दो, pi plus pi by six कर दो। तो cosec of pi plus theta क्या होता है, माइनस का कॉसेक थीटा, तो माइनस का कॉसेक पाई बाई सिक्स यानी कि माइनस का टू। तो एक तो आपका थीटा का वैल्यू ये निकल के आ जाएगा, कितना, cosec of seven pi by six equal to minus का टू। दूसरा हमें एक और चाहिए जो कि कौन से क्वाड्रेंट में मिलेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में मिलेगा। तो फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए हमने क्या बोला कि फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए आप ऐसे चले जाओ, cosec of two pi minus pi by six. तो cosec of two pi minus theta क्या हो जाएगा, अगेन ये पाई का मल्टीपल है तो कॉसेक का तो कॉसेक ही रहेगा, और सिंस फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉसेक निगेटिव होता है तो एक माइनस लग जाएगा यानी कि माइनस का टू। तो आपका एक और निकल के आ जाएगा कॉसेक ऑफ कितना, eleven pi by six. Eleven pi by six का वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस टू। तो आपके प्रिंसिपल सॉल्यूशंस दो आ गए, एक ये और एक ये। प्रिंसिपल सॉल्यूशन, देखो प्रिंसिपल सॉल्यूशन का मतलब ये हुआ कि कॉसेक एक्स माइनस टू भी होना चाहिए और जो एंगल है वो जीरो से लेकर टू पाई के बीच में भी होना चाहिए। तो एक्स के दो वैल्यूज आ गए आपके, कौन कौन से, सेवन पाई बाई सिक्स और इलेवन पाई बाई सिक्स। तो फर्स्ट फोर क्वेश्चंस जो हैं वो आपके हो गए।
आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। Cos four x is equal to cos two x. Question number five पे cos four x is equal to cos two x. अच्छा एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे cos theta is equal to cos alpha वाला सॉल्यूशन यहाँ से नहीं लगा सकते हैं। मतलब हम लोग यहाँ से cos x is equal to cos alpha वाला यानी कि फोर एक्स इक्वल टू कितना हो जाता है हमारे पास, two n pi plus minus two x, ये वाला गलत है, ठीक है। दूसरे साइड जो होना चाहिए हमारे पास कांस्टेंट होना चाहिए, दूसरे साइड कांस्टेंट होना चाहिए, यानी कि ये आपको एंगल पता होना चाहिए। तो वो पता है नहीं तो हम क्या करेंगे, इसको इसको बेसिक वाले से सॉल्व करेंगे। Cos four x minus cos two x equal to zero करो। Cos c minus cos d क्या होता है, माइनस का two sine c minus d by two, c minus d by two और इंटू कितना हो जाएगा, sine of c plus d by two, यानी कि four x plus two x by कितना टू इक्वल टू कितना ज़ीरो। तो this into this equal to zero, तो या तो this equal to zero मतलब ये पूरा this equal to zero और this equal to zero. So इधर साइन ऑफ यहाँ आपका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका two x minus two, sorry x आ जाएगा सिर्फ, इधर sine x equal to zero और sine of three x equal to zero. तो sine x equal to zero, तो यहाँ से आपका एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा एन पाई, और यहाँ से three x equal to zero यानी कि three x equal to n pi. तो एक तो आपका आ गया x equal to n pi और एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास एन पाई बाई थ्री, वहाँ जहाँ पे कि एन जो है वो जेड से बिलोंग करेगा। तो इसका सॉल्यूशन जो होगा वो ये हो जाएगा, या तो एन पाई होगा या फिर एन पाई बाई थ्री हो जाएगा हमारे पास। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Cos three x plus cos x minus cos two x, cos three x plus cos x, cos three x plus cos x minus cos two x is equal to zero. अच्छा, तो यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों को पकड़ते हैं, इन दोनों को पकड़ा जाए तो cos c plus cos d वाला लगा देते हैं, तो two cos c plus d by two, तो ये आपका आ जाएगा टू एक्स, और c minus d by two करेंगे तो cos x minus cos two x is equal to zero. यहाँ से अगर हम कॉस टू एक्स को बाहर कर दें तो अंदर में क्या बच जाएगा हमारे पास, two cos x minus one equal to zero. तो यहाँ से क्या आ गया, cos two x equal to zero और ये वाला पार्ट यानी कि two cos x minus one equal to zero.
तो यहाँ से आपका आ जाएगा cos two x equal to zero, यानी कि cos x equal to zero जब होता है तो क्या होता है, x is equal to two n plus one कितना, pi by two, n integer को बिलोंग कर रहा है हमारे पास, और ये आ जाएगा आपका cos x is equal to कितना, हाफ। तो हाफ की जगह पे हम ऐसे लिख सकते हैं कॉस पाई बाई थ्री। तो आपका यहाँ से तो आ जाएगा एक्स का वैल्यू कितना, two n plus one pi by कितना, फोर, ये आ जाएगा, और इधर से आ जाएगा आपका x equal to two n pi plus minus pi by three. दोनों में ही एन हमारे पास क्या है, जेड से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। ये हमने मतलब ये वाला हमने पहले ही देखा था कि इसका सॉल्यूशन क्या होता है, टू एक्स इक्वल मतलब कि cos x equal to zero हो तो एक्स का वैल्यू क्या होता है। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Sine two x plus cos x is equal to कितना है हमारे पास, जीरो है। Sine two x plus cos x, question number seven जो है हमारे पास वो साइन टू एक्स और प्लस कितना है हमारे पास, cos x is equal to zero. Okay, तो यहाँ से क्या करते हैं, कॉस एक्स को हम लोग sine pi by two minus x लिख देते हैं। तो साइन ऑफ टू एक्स और plus sine of pi by two minus x equal to zero. तो इससे हो जाएगा ना आपका, मतलब कि sine pi by two minus x जो होगा वो आपका कितना हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा। तो अब यहाँ पे शुरू कर ले हो जाते हैं, कितना आ जाएगा, sine C plus sine D वाला फॉर्मूला लगा देते हैं, तो कितना आ जाएगा, two sine C plus D by two, यानी कि two x plus pi by two minus x divide by कितना, C plus D by two into होता है cos of C minus D by two, यानी कि two x minus pi by two plus x divide by कितना, टू इक्वल टू कितना, ज़ीरो। ओके, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा यहाँ से, two sine two x minus x, x plus pi by two, sorry x plus pi by two by two into cos of कितना हो जाएगा हमारे पास, three x minus pi by two whole divide by कितना, टू इक्वल टू ज़ीरो। तो या तो this equal to zero और this equal to zero, sorry या तो this equal to zero होगा या फिर मतलब या तो सॉरी लैग कर रहा है थोड़ा। हम्म, या तो हमारा ये ज़ीरो होगा या फिर क्या होगा, ये ज़ीरो होगा। तो अगर ये ज़ीरो हुआ यानी कि sine of x plus pi by two by two equal to zero और cos of three x minus pi by two by two equal to zero. तो अगर sine x equal to zero होता है तो एक्स का वैल्यू कितना होता है, यानी कि x plus pi by two by two equal to कितना हो जाएगा हमारे पास एन पाई, और cos x equal to zero यानी कि three x minus pi by two whole divide by two equal to कितना, two n plus one pi by two. Two से टू चला गया हमारे पास, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारे पास, एन एक्स का वैल्यू आ जाएगा टू एन पाई माइनस कितना पाई बाई टू, और यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, थ्री एक्स का जो वैल्यू होगा that will be two n plus one pi plus pi by two, और फिर एक्स का वैल्यू जो आ जाएगा वो डिवाइड करने से निकल के आ जाएगा two n plus one pi by three और प्लस कितना पाई बाई सिक्स। दोनों में ही एन जो है हमारे पास वो जेड को बिलोंग करेगा। Two n plus one pi by two और यहाँ से आ जाएगा हमारे पास pi by three plus pi by six. अगर मान लेते हैं कि हम एन का वैल्यू ज़ीरो रखते हैं तो माइनस का पाई बाई टू, कुछ गलती कर दिया हमने। Two sine C plus D by two, एक मिनट, हाँ ठीक है, हमारे आंसर में कोई गलत नहीं है, ठीक है, आंसर जो है हमारा सही है, मैंने चेक कर लिया। अच्छा, इस क्वेश्चन को ना एक और तरीके से किया जा सकता था कि हमारे पास क्वेश्चन जो देख रखा था, कितना देख रखा था, sine two x plus cos x equal to zero था ना, साइन टू एक्स और plus cos x equal to zero. ऊपर वाले में कोई गलत नहीं था, लेकिन हमको दूसरा वाला क्लिक नहीं किया था। तो साइन टू एक्स जो है उसको क्या लिखा जा सकता है, two sine x into cos x लिखा जा सकता है ना, और plus cos x equal to कितना, ज़ीरो। तो जब हम यहाँ से कॉस एक्स को बाहर कर लेंगे तो यहाँ से आपका कितना आ जाएगा, टू साइन एक्स और plus one equal to zero. तो या तो कॉस एक्स जीरो हो जाएगा और क्या हो जाएगा हमारे पास, two sine x plus one equal to zero. तो अगर कॉस एक्स जीरो हुआ तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका, two n plus one pi by two, और यहाँ से आपका हो जाएगा sine x equal to minus का वन बाई टू। तो इसको हम साइन ऑफ माइनस का पाई बाई सिक्स लिख सकते हैं, माइनस का पाई, पाई बाई सिक्स, क्योंकि साइन माइनस का पाई बाई सिक्स जो होता है वो हमारे पास यही होता है, माइनस का वन बाई टू हो जाएगा। Sine minus theta is equal to minus का साइन थीटा होता है ना, तो उस वजह से लिख दिया हमने। अब sine x equal to sine alpha, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, n pi plus minus one to the power n alpha, यानी कि माइनस का पाई बाई सिक्स। तो आपका यहाँ से ये सोल्यूशन आ जाएगा, दोनों में मिला के एन, एन जो है वो जेड को बिलोंग करेगा। अब कोई ये कहेगा कि यहाँ ऊपर वाले में तो सोल्यूशन कुछ और आ रहा था, नीचे वाले में सोल्यूशन कुछ और आ रहा है, नहीं, सोल्यूशन जो है ना आपका वो फाइनली सेम आ रहा है। आप एन का वैल्यू रखते जाओ, एन का वैल्यू जीरो रखो, एन का वैल्यू वन रखो, एन का वैल्यू टू रखो, एन का वैल्यू माइनस वन रखो, ठीक है। ऊपर से जो आपका सोल्यूशन सेट बनेगा ना वही आपका यहाँ से भी बनेगा, कोई भी अंतर नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं। आप चेक करके देख सकते हो इसको। अच्छा, अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये हो गया सेवन नंबर। एट नंबर की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की। तो क्वेश्चन नंबर एट जो है वो है sec square two x is equal to one minus two x. Sec square two x is equal to one minus tan two x. Sec square two x is equal to one minus tan two x. अब सेक स्क्वायर टू एक्स जो होता है वो हमें पता है कि वो वन प्लस टेन स्क्वायर होता है, तो इसको हम लोग one plus tan square two x लिख सकते हैं, is equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, one minus tan two x. तो टेन में आपका एक क्वाड्रेटिक बन जाएगा, tan square two x plus tan two x, one से वन चला गया आपका, तो ये आ जाएगा ज़ीरो। तो यहाँ से टेन टू एक्स को बाहर कर दें, सॉरी, तो ये आपका आ जाएगा कितना, tan two x plus one equal to zero. तो यहाँ पे हमारे पास कितना हो गया, tan two x equal to zero, और, और क्या हो जाएगा हमारे पास, tan two x plus one equal to zero. तो tan two x equal to zero, तो ये कब होगा हमारे पास, एन पाई पे जीरो होता है ये भी, तो टू एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका, एन पाई, ठीक है। Tan two x equal to zero जो होता है हमारे पास, तो इसको आप ऐसे लिखोगे ना, sine two x by cos two x, sine two x by cos two x, इसको जीरो, तो ये जीरो कब होगा, जब साइन टू एक्स जीरो हो जाए, क्योंकि कॉस टू एक्स तो जीरो हो नहीं सकता है, जीरो होगा तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। तो साइन टू एक्स जीरो कहाँ पे होता है, एन पाई पे, तो टू एक्स का वैल्यू एन पाई, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका, एन पाई बाई टू। और यहाँ से टेन टू एक्स का वैल्यू कितना हो गया आपका, टेन टू एक्स का वैल्यू हो जाएगा आपका माइनस वन, माइनस वन, और माइनस वन कितना होता है, माइनस वन होता है tan of minus pi by four, क्योंकि टेन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस का टेन थीटा और माइनस का tan pi by four minus one हो जाएगा। तो यहाँ से आपका कितना जाएगा, two x equal to n pi, n pi plus theta होता है, यानी कि यहाँ से माइनस का पाई बाई फोर आ जाएगा। तो एक्स का वैल्यू आपका कितना जाएगा, एक्स का वैल्यू आ जाएगा n pi by two minus कितना, pi by eight, n pi by two minus का पाई बाई एट, ओके, और एक हो जाएगा n pi by two. Last question करते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारे पास sine x sine three x sine five x, sine x plus sine three x plus sine five x equal to zero. अब ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, हमें पता है कि इसको और इसको एक साथ लेना होता है ताकि थ्री एक्स क्रिएट हो। तो sine C plus sine D लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, two sine C plus D by two, C plus D by two into cos of C minus D by two plus sine three x equal to कितना, ज़ीरो। तो ये कितना रहेगा, this will be two sine three x, और ये आपका कितना जाएगा कॉस टू एक्स माइनस का टू एक्स टू एक्स आएगा, बट कॉस के अंदर निगेटिव रखो पॉजिटिव रखो, उससे फर्क नहीं पड़ता उसको। This one is sine three x equal to कितना, ज़ीरो। अब साइन थ्री एक्स को हम लोग यहाँ से बाहर कर लेंगे, साइन थ्री एक्स को बाहर करोगे तो कितना जाएगा, two cos two x plus one equal to zero. Okay, तो साइन थ्री एक्स का वैल्यू हमारे पास कितना हो जाएगा, साइन थ्री एक्स का वैल्यू जीरो और, और two plus cos two x plus one equal to zero. तो साइन थ्री एक्स का वैल्यू जीरो यानी कि three x equal to n pi, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से कितना आ जाएगा आपका, एन पाई बाई थ्री।
N belongs to Z और यहाँ से कॉस टू एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका? कॉस टू एक्स का वैल्यू आ जाएगा माइनस का हाफ़ और माइनस का हाफ़ कितने पे होगा आपका? Cos of two pi by three पे, क्योंकि cos two pi by three कितना होगा आपका? Cos of pi minus pi by three और कॉस पाई माइनस थीटा क्या होता है? माइनस का कॉस थीटा ठीक है। तो टू पाई बाई थ्री तो two x is equal to कितना जाएगा हमारे पास? Two n pi plus minus कितना? Two pi by three two से टू को कैंसिल आउट ही कर दो। तो आपका एक्स का वैल्यू कितना आ गया? N pi plus minus pi by three तो एक ये सॉल्यूशन हो गया और एक ये सॉल्यूशन हो गया, जहाँ पे कि एन जो है वो क्या कर रहा है? जेड को बिलोंग कर रहा है। ओके तो हमारा एक्सरसाइज 3.4 कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हमारा होगा मिसलेनियस एग्जांपल्स एंड फिर उसके बाद miscellaneous exercise okay thank you.